जी तो अब अगला टॉपिक है हमारा लेक्रीमेशन ठीक है? लेक्रीमेशन मैंने पहले ही डिफाइन कर दिया था क्या watering of eye due to increase tear production watering of an eye due to increase tear production दूसरा एपीफोरा पढ़ा था, वो क्या था? Watering of eye due to decrease tear drainage अगर ब्लॉकेज आ जाए ड्रेनेज सिस्टम में, मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ। इधर कोई भी ब्लॉकेज आ जाए इस ड्रेनेज सिस्टम में और उसकी वजह से वाटरिंग हो तो वो होता है एपीफोरा और टीयर प्रोडक्शन की वजह से ज़्यादा वाटरिंग हो तो उसको हम बोलते हैं लेक्रीमेशन ठीक है? अब इसके काजेस क्या है? इसके काजेस का नेमोनिक आप इस हैप्पी से ही लगा सकते हैं H A double P I happy ठीक है? एच से आपका हो गया हाइपरथायरॉयडिज्म ए से हो गया एबनॉर्मल रीजनरेशन सेवेंथ नर्व की, क्योंकि सेवेंथ नर्व हमारी कौन सी होती है? फेशियल नर्व होती है, ठीक है? यही नर्व होती है जो हमारे सेलेवरी ग्लैंड्स को भी सप्लाई कर रही होती है और यही नर्व होती है जो हमारी टीरिगो पेलेंटाइन गैंग्लियन को, याद है मैंने शुरू में बताया था कि टीरिगो पेलेंटाइन गैंग्लियन Lacrimal ग्लैंड को सप्लाई देता है, ठीक है? पैरासिम्पैथेटिक सप्लाई जो रहा था। तो सेवेंथ नर्व सेलेवरी ग्लैंड को भी सप्लाई कर रही होती है और सेवेंथ नर्व आपके टीरिगो पेलेंटाइन गैंग्लियन को भी सप्लाई कर रही होती है। अगर कोई एबनॉर्मल रीजनरेशन हो या नर्व कनेक्शन बन जाए किसके बीच में टीरिगो पेलेंटाइन गैंग्लियन या फेशियल नर्व का और सेलेवरी ग्लैंड का तो जब भी पेशेंट खाएगा खाएगा तो उसके सेलेवरी ग्लैंड एक्टिवेट होंगे। सेलेवरी ग्लैंड को जब स्टिमुलेशन आएगी तो साथ साथ टीरिगो पेलेंटाइन गैंग्लियन को भी चली जाएगी, ठीक है? और टीरिगो पेलेंटाइन गैंग्लियन को चली जाएगी तो साथ साथ लेक्रीमेशन भी होगी। तो क्या होगी? टीयरिंग ड्यूरिंग या लेक्रीमेशन ड्यूरिंग ईटिंग, सही है? इसको हम क्रोकोडाइल टीयर्स भी बोलते हैं। उसके बाद क्या हो गया? एच हो गया हाइपरथायरॉयडिज्म, ए से हो गया abnormal regeneration after seventh nerve paralysis, crocodile tear सिर्फ नाम याद कर ले, मैकेनिज्म याद ना करे फिर भी काफ़ी है। अच्छा, उसके बाद क्या हो गया? पी से आपका हो गया सूडोबल्बर पाल्सी, ठीक है। दूसरे पी से हो गया साइकिक स्टिमुलेशन, जैसे हैप्पीनेस या सोरो, दुख या खुशी, उसमें भी आंसू ही आते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या हो गया आपका? आई हो गया, आई से कोई भी इन्फ्लेमेशन वगैरह हो जाए, ठीक है, सिंपली मर्जी आप काफ़ी इतना ही याद कर लें तो। अच्छा, अब इसकी आते हैं हम आगे, ट्रीटमेंट इतनी कोई ख़ास नहीं है। एपीफोरा, ठीक है, एपीफोरा क्या है? Watering from eye due to decrease drainage of tear. वो क्या था? इंक्रीज टीयर प्रोडक्शन, ये डिक्रीज ड्रेनेज ऑफ टीयर, ये मैं पहले बता चुका हूँ, ठीक है। अच्छा, इसके काजेस क्या है? एक तो ऑब्स्ट्रक्टिव काजेज हैं, दूसरे क्या है? Lacrimal pump failure means functional causes है। एक तो मैकेनिकल काजेज हैं, दूसरे क्या है? फंक्शनल काजेज है। मैकेनिकल काजेज मतलब कोई ब्लॉकेज वगैरह हो जाए, और फंक्शनल मतलब कोई ब्लॉकेज वगैरह ना हो, कोई फंक्शन में एबनॉर्मलिटी आ जाए, ठीक है। तो ऑब्स्ट्रक्टिव काजेज में कौन कौन से आते हैं? पंक्टल स्टीनोसिस, ठीक है। पंक्टल स्टीनोसिस मतलब यही कि हमारे पंक्टा की क्या हो जाए? स्टीनोसिस। स्टीनोसिस का मतलब होता है नेरोइंग, नेरोइंग हो जाए, ठीक है। क्या हो जाए? पंक्टल स्टीनोसिस मीन्स नेरोइंग, ठीक है। एट्रेजिया भी क्या होता है? ये भी नेरोइंग ही होती है, ठीक है, क्या हो जाए पंक्टल स्टीनोसिस या कैनालिकुलर, इन कैनालिकुलर की एट्रेजिया या स्टीनोसिस हो जाए, ठीक है, ये भी ऑब्स्ट्रक्शन कराएगी, ये हो गई फिर भी ऑब्स्ट्रक्टिव होगा, एपिफोरा आ गई, ये हो गई फिर भी ऑब्स्ट्रक्शन हो जाएगी तो टीयर बाहर आना शुरू हो जाएंगे इधर से, ये भी एपिफोरा हो गई। या आपकी नेजोलैक्रिमल डक्ट की स्टीनोसिस हो जाए तो उससे भी क्या हो जाएगा, ये पूरा सिस्टम ब्लॉकेज हो जाएगा और एपिफोरा होगी, ठीक है। तो क्या क्या हो गई, पंक्टल स्टीनोसिस हो गई, कैनालिकुलर एट्रेजिया मीन्स स्टीनोसिस हो गई, stenosis of nasolacrimal duct, dacryocystitis, अगर आपकी लैक्रिमल सेक की इन्फ्लेमेशन होगी तो फिर भी क्या हो जाएगी, ब्लॉकेज हो जाएगी और रिजल्ट में क्या होगा, एपिफोरा होगा क्योंकि टीयर ड्रेनेज नहीं होगी, ठीक है। या फिर कोई नेजल पॉलिप वगैरह हो जाए, नेजल पॉलिप भी क्या करेगी, ऑब्स्ट्रक्शन करा देगी नेजोलैक्रिमल डक्ट की नोज में, फिर भी क्या हो जाएगी, एपिफोरा होगी। अब पंप फेलियर, फंक्शनल प्रॉब्लम क्या आ सकता है, फंक्शनल प्रॉब्लम तो हमने पहले शुरू में आपको रिवाइज करना चाहिए। फिजियोलॉजी में हमने इसका क्या पढ़ा था, पूरा मैकेनिज्म पढ़ा था कि टीयर कैसे ड्रेनेज होता है, तो पहले उसको याद कर लीजिएगा, उसके बाद इसको आगे देखिएगा, ठीक है, उसको एक बार रिपीट कर लीजिएगा। अब इसमें क्या है, inability of the pumping mechanism to drain the tears, मतलब पंपिंग मैकेनिज्म सही तरह काम नहीं करेगा टीयर्स को ड्रेन करने के लिए, और पंपिंग मैकेनिज्म हम पीछे डिटेल से पढ़ के आए हैं, ठीक है। इसमें एक काज क्या होगा, लोअर लिड लेक्सिटी। अब लोअर लिड लेक्सिटी हो गई तो क्या हो जाएगा, आपकी लोअर लिड नीचे आ जाएगी, ठीक है, लोअर लिड क्या आ जाएगी, नीचे आ जाएगी। लोअर लिड अगर ज़्यादा लूज हो गई, नीचे आ गई तो पंक्टम में सही तरह टीयर्स की ड्रेनेज नहीं होगी, ठीक है। उसके बाद क्या है, फेशियल पेल्सी। फेशियल पेल्सी क्यों, क्योंकि हमने पीछे ही मैंने आपको बता दिया था कि ये ऑर्बिकुलर ओक्यूलाई मसल का मेन रोल होता है टीयर ड्रेनेज में, क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्ट हो रहा था, फिर आपका ये कॉन्ट्रैक्ट हो रहे थे हॉर्नर मसल, फिर ये डायलेट हो रहा था और नेगेटिव प्रेशर क्रिएट हो रहा था इसके अंदर, फिर टीयर सक हो रहे थे, ठीक है। ये मैंने पहले डिटेल में बताया। अगर इसकी पैरालिसिस हो जाए तो ये पूरा मैकेनिज्म ही काम नहीं करेगा और ये नेगेटिव प्रेशर भी क्रिएट नहीं होगा और टीयर की सकिंग भी नहीं होगी और ड्रेनेज भी नहीं होगी, ठीक है। दूसरा लोअर लिड एक्ट्रोपियन। एक्ट्रोपियन हमने आईलिड में पढ़ा है कि एक्ट्रोपियन क्या होता है कि जो आईलिड होती है वो बाहर रोल आउट कर जाए। एक्ट्रोपियन क्या होता है, आईलिड बाहर रोल आउट कर दें, ये वाली बिल्कुल सेम लोअर लिड लेक्सिटी की तरह ये बिल्कुल बाहर रोल आउट कर जाए। अगर ये बाहर रोल आउट कर जाएगी तो यहाँ पर पंक्टा जो होंगे ना वो क्या हो जाएंगे, इवर्ट हो जाएंगे, बाहर निकल आएंगे, थोड़ा पंक्टा बाहर निकल आएंगे तो इसकी वजह से ड्रेनेज सही तरह से नहीं होगी। ये हमने आईलिड में पढ़ा था, ठीक है। अच्छा, अब इसके लिए डायग्नोसिस करने के लिए कौन कौन सी चीज़ें होती हैं। अच्छा, lacrimal system patency test. Patency का मतलब होता है opening. Lacrimal system patency test, उसकी पेटेंसी ओपनिंग देखने के लिए हम क्या करते हैं, डाई डिसअपियरेंस टेस्ट। हम डाई डालते हैं और उसमें देखते हैं कि उसकी डिसअपियरेंस हो रही है या नहीं हो रही है, ठीक है। डाई डिसअपियरेंस टेस्ट, अब इसमें क्या होता है हम देख लेते हैं। A drop of fluorescein dye is instilled into the eye. हमें फ्लोरेसिन डाई का ड्रॉप है वो क्या करेंगे, आई में डालेंगे, ठीक है। The disappearance of dye from tear film after five minute is observed. फिर हम देखते हैं पाँच मिनट के बाद, इधर हमने डाल दिया, ठीक है, पाँच मिनट के बाद हम देखते हैं कि वो डाई यहाँ पर रह रहा है या आगे ड्रेन हो रहा है, ठीक है।
तो disappearance of dye from tear film after five minute is observe retention of dye in marginal tear is diagnosis of obstruction अगर यहाँ से वो डाई डिसअपियर हो गया, जिसको हम डाई डिसअपियरेंस टेस्ट इसलिए करें, अगर डाई यहाँ पर डाला और डिसअपियर हो गया मतलब वो यहाँ से यूँ चल के नीचे चला गया तो यहाँ पर वो डाई कलर नहीं रहेगा, ठीक है फ्लोरेसेंट अगर यहाँ पर कोई भी ब्लॉकेज होगी तो ये डाई आई से निकल ही नहीं पाएगा और यहाँ पर रिटेंशन हो जाएगी मतलब रह जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा कि हमें डायग्नोसिस मिल जाएगी, यहाँ पर कोई ना कोई ऑब्स्ट्रक्शन है, इसलिए यहाँ पर डाई नहीं डिसअपियर हुआ, ठीक है। उसके बाद इंपॉर्टेंट इसमें क्या होता है आपका इंपॉर्टेंट पेपर के हिसाब से zone dye test zone dye test दो किस्म की होती है, एक प्राइमरी जोन डाई टेस्ट होती है और सेकेंडरी जोन डाई टेस्ट होती है। ये इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा, ठीक है। प्राइमरी जोन टेस्ट में क्या है, हम fluorescein dye is put in the eye eye में हमने फ्लोरेसिन डाई डाला and its recovery from the nose indicates patency of the drainage system. अगर हमने आई में डाला, सेम बात उसकी तरह आई में डाला और अगर वो नोज से हमें मिल रहा है नीचे से, ठीक है, नोज से मिल रहा है, यहाँ से मिल रहा है हमें, ठीक है, यहाँ पर हमने आई डाली और यहाँ पर नीचे नोज से हमें वो डाई मिल रहा है, तो इसका मतलब क्या कि हमारा ये पूरा सिस्टम क्या है, ओपन है, सही है। If the dye does not come out in the nose it indicates either partial obstruction or pump failure. अगर डाई हमारी नहीं आ रही है नोज से तो इसका मतलब कि कोई पार्शल ऑब्स्ट्रक्शन है या पंप फेल्योर है, मतलब कंप्लीट ऑब्स्ट्रक्शन वगैरह है, ठीक है। तो उसको कंफर्म करने के लिए हम क्या करते हैं, secondary zone test. Primary zone test हम देखते हैं कि आया कि ऑब्स्ट्रक्शन है या नहीं है, पार्शल है या कैसी है, ठीक है। इसमें हमें कंफर्म हो जाता है कि कौन किस किस्म की हमारे पास ऑब्स्ट्रक्शन है, ठीक है। तो इसमें होगा prime, when in primary test the dye is not recovered, अगर प्राइमरी टेस्ट हमने किया और डाई हमें नोज से नहीं मिला, then irrigation is done with saline. फिर हम क्या करते हैं, सेलाइन डालते हैं Lacrimal सेक में। कहाँ पर डालते हैं, इस जगह पर Lacrimal सेक में, याद रखिएगा, सेलाइन यहाँ पर डालते हैं, ठीक है। और फ्लोरेसिन हम यहाँ पर डाल रहे थे, कंजक्टिवल सेक से आ रहा था और ये पे हम यहाँ पर हमने क्या डाला था, Lacrimal सेक, ठीक है, सेलाइन डालेंगे, ठीक है। अगर अब देखें आगे क्या लिखा हुआ है, if fluorescein stain saline is recovered it indicates partial obstruction, whereas the unstained saline in the nose indicate canalicular obstruction or pump failure. अच्छा, यहाँ पर हमने फ्लोरेसिन डाला, यहाँ पर हमने सेलाइन डाला। अगर हमें यहाँ पर फ्लोरेसिन यहाँ से आएगा पंप से के ज़रिए यहाँ पर आएगा और यहाँ से सेलाइन, तो सेलाइन और फ्लोरेसिन दोनों मिल जाएंगी, तो सेलाइन का कलर भी क्या हो जाएगा, स्टेन हो जाएगा, कलरिंग हो जाएगी सेलाइन की। अगर हमें सेलाइन मिल रही है coloured means stained means colour saline मिल रही है, तो इसका मतलब क्या हमारा क्या है, कोई पार्शल ऑब्स्ट्रक्शन है, कंप्लीट ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है और ये काम हमारा पूरा कर रहा है सिस्टम, लेकिन पार्शल ऑब्स्ट्रक्शन है, ठीक है। अगर हमने यहाँ पर सेलाइन डाली और यहाँ पर फ्लोरेसिन डाली, अब सेलाइन तो नीचे मिल रही है हमें, लेकिन फ्लोरेसिन हमें नहीं मिल रही है, तो इसका मतलब कि इस पार्ट में कोई ना कोई ऑब्स्ट्रक्शन है। या तो आपकी ये पंक्टल स्टीनोसिस हो सकती है, या कैनालिकुलर स्टीनोसिस या एट्रेजिया हो सकती है, कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन यहाँ पर हो सकती है। इससे हमें कंफर्म हो जाएगा कि यहाँ पर हमारी ऑब्स्ट्रक्शन है या नहीं है, सिस्टम हमारा ओपन है या नहीं है, ठीक है। तो ये था सेकेंडरी जोन टेस्ट, ठीक है। एक और चीज़ होती है जो सर्वाइवा में पूछते हैं, एक होता है सॉफ्ट स्टॉप और एक होता है हार्ड स्टॉप। अब सॉफ्ट स्टॉप और हार्ड स्टॉप क्या होता है इस पर समझ लें आप।
अच्छा इसमें हम पास करते हैं इंस्ट्रूमेंट, ठीक है। अब अगर यहाँ पर कोई ऑब्स्ट्रक्शन हुई, यहाँ पर हुई या यहाँ पर हुई या यहाँ पर कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन होगी, ठीक है, जब हम यहाँ से प्रोब वगैरह पास करेंगे, ठीक है, नीडल वगैरह पास करेंगे तो वो क्या करेगी, इसको खींचती हुई आगे चली जाएगी, वो खींचती हुई यूँ यहाँ इधर से हम डालेंगे तो इसको क्या, अगर कोई ऑब्स्ट्रक्शन होगी, कोई फाइब्रस टिश्यू वगैरह यहाँ पर आ गया है तो वो क्या, क्या करेगी, इसको खींचती हुई आगे चली जाएगी और सीधा जाके जैसे ही नीडल जाएगी तो नीडल के आगे यह फाइब्रस टिश्यू अटैच किया हुआ होगा, ठीक है। तो जैसे नीडल यहाँ पर आके Lacrimal सेक को इधर टच करेगी तो हमें क्या मिलेगा, सॉफ्ट स्टॉप मिलेगा, ऐसे सॉफ्ट फीलिंग मिलेगी। तो ऐसे बोन पे एक चीज़ लगती है तो वो क्या होगी, ऐसे फील होगा ना, हार्ड स्टॉप, हार्ड चीज़ फील होगी। लेकिन इसमें क्या होगा कि क्योंकि अगर यहाँ ऑब्स्ट्रक्शन है तो वो टिश्यू नीडल के आगे चिपक जाएगा और नीडल जब यहाँ पर टच करेगी तो इन दोनों के बीच में क्या होगा, यहाँ से जो आया था ना फाइब्रस टिश्यू वो यहाँ पर होगा तो हमें सॉफ्ट स्टॉप मिलेगा। अगर सॉफ्ट स्टॉप मिलता है तो इसका मतलब कि यहाँ पर कोई ऑब्स्ट्रक्शन है, ठीक है। दूसरा होता है हार्ड स्टॉप। अगर ये हमारा पूरा सिस्टम ओपन है तो हम जैसे ही नीडल डालेंगे नीडल सीधा जाएगी और पीछे जाके सीधा बोन को टच करेगी, उनके बीच में कोई भी टिश्यू यहाँ पर नहीं होगा, ऑब्स्ट्रक्शन नहीं होगी, तो सीधा आगे टच करेगी। जैसे ही बोन को टच करेगी तो ऐसे में हार्ड फीलिंग आएगी, ठीक है, हार्ड सेंस आएगा, तो इसको हम बोलते हैं hard stop. Hard stop. Soft stop क्या है कि कोई अगर पंक्टम में या आपके कैनालिकुलर में ऑब्स्ट्रक्शन है तो सॉफ्ट स्टॉप आएगा, क्योंकि वो टिश्यू नीडल के आगे चिपक जाएगा और नीडल जहाँ मारेगी तो सॉफ्ट फील होगा। और अगर कोई ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है तो हमें हार्ड स्टॉप मिलेगा, ठीक है। ये हमारा Lacrimal system पूरा हो गया।